नमस्कार, सत्य हिंदी के इस खास कारिकम विजय व्यू में आपका स्वागत है। इस कारिकम में हम कोशिश करेंगे कि हर दिन किसी एक सामिक विशय पर इस पर चर्चा करें। हरियाना की हरियाना भी दंगो की हिंसा में दंगो की आग में जल रहा है। वहाँ पर पांच जिलों में इस समय धारा 144 लगा दी गई है। नू में जिस तरह की हिंसा हुई जिस तरह की आगजनी हुई जिस तरह का पत्राव हुआ भयानत था। बताया गया कि विश्व हिंदू परशत की तरफ से ब्रिज मंडल यात्रा निकाली जानी थी। धर्मिक जिलोस निकाला जाना था। तभी पत्राव चालो हो गया। पत्राव की बात कही गई कि आरोब लगाया क्या कि कुछ समूर की लोगों ने पत्राव किया। पांच लोगों की मौत भी हो गें। लगातार कोशिश हो रही थी एक दूसरे पर जितना बरसा जा सकेब जितना पत्राव किया जा और हैरानी की बात थी कि जिला प्रशाशन वहां पर इसको काम्याब नहीं हो पाया रोकने में मुझे समझ नहीं आ रहा कि जब प्रज की धर्म की यात्रा जो निकलनी थी उसके लिए क्या तुरे एहतिहात के तौर पर इंतिजाम नहीं थी गए तो वह हमेशा निकलने वाली यात्रा थी कि जो निजी पुलिस थी जो वहां की लोकल पुलिस थी उसको इस बात का एहसास नहीं था कि इस तरह की कोई घटना हो सकती है जब तक पुलिस इस पर काबू पाती तब तक बहुत कुछ पीच चुगा था और नूँ की आग उसके आसप वहां पर हो गई है तो अब भी पूरा हर्याना तनाव से जुड़ा हुआ है च्छे जिलो में तनाव पसरा हुआ है जिला पर शार्षन काम कर रहा है यह होम मिल्स जा है वहां के उन्होंने बार-बार का आए कि वो सबसे पहली जो उनकी कोशिश है वो शांती कायम करने की है मुख्यमंत्री जो है मनोहडाल सहब उन्होंने कहा है कि वो इस घटना की निंदा करते हैं इस घटना पर सक्त से सक्त कारवाई करेंगे और सबसे पहले काम करेंगे कि शांती बाहल की जाए लेकिन मुझे हरानी हो रही है कि वहाँ पर राजनी तिक दल निकल कर नहीं आए जिने शान्ती की पहल करनी चाहिए उस तरह ऐसे खुलकर सामने आना चाहिए था वो नहीं आया धार्मी के यात्रा पर उनमाद, धार्मी के यात्रा पर तनाव, धार्मी के यात्रा को लेकर दं कोई दंगा नहीं हुआ उस वक्त यहां पर एक दंगा हुआ ता उसके तीस साल बात तक किसी तरह का कोई दंगा नहीं हुआ तो इस तरह के शांति प्रिय इलाके में इस तरह की घाटिना होना जाधा चिंता की बात है। बहुत सारे लोग फिर से ये बात कर सकते हैं, बहुत सारे लोग इस सवाल उटा सकते हैं, कि आज जब हम सवाल कर रहे हैं, तो ये सवाल हरियानग को क्यों किया जा रहा है, मैंने कहा कि ये सवाल हरियानग को नहीं है, लेकिन धर्म में जब राजनीती का मिक्सचर पुनाया जाता है, तब तनाव फैलने लगता है, तब तनाव की कोशिश होती है, रोटिया सेखने के लिए आग जलने लगती है और इस आग का फाइदा आम तौर पे राजनेताओं का होता है और नुकसान जो है वो आम आदमी का होता है, वो आम आदमी जो कल तक साथ-साथ बैठा हुआ था, जो कल फिर साथ-साथ बैठा हुआ दिखेगा, जो साथ-साथ धंदा करेगा, जो साथ-साथ बिजनिस करेगा, जो साथ-साथ मिलेगा, हसेगा, मुलाकात करेगा, कहानिया सुनाएगा, और अपनी दुख- से पिछले 50 सालों आ जा झात के जुब के बहुत कहीं, बड़े से बड़े दंगे हो भागालपुर मेरट का भी दंगा है फिसमें बादी दंगा है, परकोल कि मेरट का किस सेर्कारे रही है। वहनली के सरकार को इसमें राजनेति किस पारटी की है, किस राजनीति दल की सरकार की है। लेकिन आम तोर पर यह देखा गया है कि जोजनितिक दल हमेशा धर्म और मजहब के नामiggers शांती बना ही रतने मेल जोल बढ़ाने की बात करते हैं वो कहीं न कहीं चाहते हैं या उनके मन में इस बात की कोशिश रहती है कि अगर कोई दंगा हो जाए तो उसे बहुत जल्दी निप्टाया नहीं जाए उसे शांती कायम नहीं की जाए क्योंकि ऐसा आरोप लगता है आप इस बात पर जोड़ दीजिए कि आम आदमी शांती से रहना चाहता है लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं वो मजहब के लोग नहीं है मजहब और राजनीती से मिक्स होगा जुड़े हुए जो लोग हैं वो इस तरह के सांप्रदाइक दंगे भला बहुत सारे राजनीती के लोग हैं तो इन सब दंगों में शांती की पहल करते हैं वही सब मामलों को निप्टाते भी हैं वही सब लोग खड़े होते हैं जब दंगा पी रिते हो को आस्पताल में ले जाया जाता है उनी के लिए मुआवजे की कोशिश भी वही राजनीती दिक्दल करते हैं लेकिन लगातार ये कोशिश क्यों हो रहे हैं क्यों इस तरह ऐसे दंगे की जा रहे हैं नू में जो घटना हुए गुरगाओं में धर्मी की सेर्फ पर जो घटना हुए और एक और बात में पता चली है कि जब प्रिजमंडल की यात्रा हो रही थी तो उससे पहले किसी एक अपरादी के उस धर्मी की यात्रा में शामिल होने का एलान किया गया इसको लेकर भी दंगा भड़ता इसको लेकर भी भावनाएं बढ़ती और कहा गया कि वो अपरादी अगर शामिल होगा तो उसका जवाब दिया जाए क्या जिला प्रशाशन को इस बात की जानकारी नहीं क्या जिला की इस्थानी पुलिस है उसको या SHO जो वहां के थानावाले हैं उनको इस बात की जानकारी नहीं अजबकत नहीं है कि SSHो को या सम्नमधित सथिकारी है उनको उनके खिलाफ कारवाई कीुछाए है सस्पेण के रहे पहली जरुए है कि वहाँ पर शांतिचापिक laughing की जाए पहले जरुवत है कि वहाँ पर जो मेलजोल है, सांप्रदाइक सदभाव है, वो बनाया जाए और जो दंगा फीडित लोग हैं, जिनके नुकसान हुआ है, उनको मुवावजया दिया जाए, उनके घरों तक राजनितिक तल पहुंचे, जो लोग बड़ी-बड़ी बाते करते हैं, जिनके घरों तक पहुंचें, बिना यह जाने कि वो किस धर्म, किस मजब का है, सिर्फ पीडितों के साथ वो काम करें, उनके साथ आगे बढ़ने की कोशिश करें, तब ही ये मामला निपट पाए, जो जो आज भी गुरगाम में फैली है, आज स्कूल बंद हैं, उस इ जाके में, खरियाना की बहुत सारे जिलों में, तो वो सब परिशानी होगी है, इंटरनेट की सेवाई बंद कर दी गई, आम आदमी का जीना मुखाल हो जाता है, और जो गरीब आदमी है, उसकी रोजी रोपी मुश्किल में आ जाते हैं, क्योंकि वो रोज निकलता है, रो बहुत लंबे समय तक होगा, और बहुत समय तक ये मतभेद, मनभेद में बदर जाते हैं, तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि ये मतभेद, किसी भी हाल में मनभेद में नहीं बदर जाते हैं, कोश किया जाए कि इन सब गंगों को, इन सब जख्यों को तुरंत भरा जाए, मलह इस और लेया pam लगाए जाए एक दूसरे से प्यार सब को साथ खड़े होने की जबर एक बार फिर से मैं चेतावनी के तोर पर कहा है कि राजनीती और धर्म को निमत मिलाएगे यह जो मिलन है यह जो मिक्षर होना है बहुत खतरमा है धर्म और राजनीती जब अलग-अलग रहते हैं दोनों ही ठीक रहते हैं इनकी केमिस्ट्री जो है कुछ नकुछ बिगाड़ देते समिक इसको ठ्याने के चलते चलते मेरे एक खुबसूरत मित्र जावेद अक्तर साथ की मैंजम की दो लाइने आपको सुना देते हैं मैं सोचता हूँ जो खेल है इसमें इस तरह का उसूल क्यों है कि कोई मौरा रहे की जाए मगर जो है बाश्या उस पर कभी कोई आच ना आए वजीर को बस इजाज़त कि वो जिस तरह भी चाहिए जला जाए इन सवालों से जाने कब से उलज रहा हूँ मेरे मुखालिफ में चाल चलती है और अब मेरी चाल के इंतजार ने है शुक्रिया उमीद करता हूँ कि आपका आने वाला कल आज से बेतर हो आप अपना ख्याल रखिए और उनका ख्याल रखिए जो आपका ख्याल रखिए नमस्कार सत्य हिंदी का एप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर